Hi everyone, welcome to my channel be alert. तो आज मैं बताऊंगी अपना सीक्रेट कि मैं कौन सा फेश पैक लगाती हूँ। ये मेरे स्किन को काफ़ी हेल्दी रखता है। आप में से कई लोग पूछते हैं कि आप इतना सारा प्रोडक्ट लगाते हो, आपकी स्किन पे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता, इतनी हेल्दी कैसे है? तो ये फेश पैक जो है ना इतना कारगर है, ये कम से कम सेवेंटी फाइव परसेंट मेरी स्किन को हेल्दी रखता है। बाकी जो ट्वेंटी फाइव परसेंट रहते हैं उसमें मैं क्या करती हूँ वो मैं अलग से वीडियो बनाऊँगी कि मैं कैसे अपनी स्किन को हेल्दी रखती हूँ। तो सबसे पहले हमें लेनी है मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी प्योर होनी चाहिए, चाहे वो कितना भी बोले कि हंड्रेड परसेंट प्योर है। मुल्तानी मिट्टी आपको इस तरह की लेनी है, जैसे मैंने बोला टुकड़ों में लेनी है, आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगी। तो जितना मेरे हाथ पे है ना ये ईजिली फेस के लिए सफिशियंट है। इसमें कुछ और हम ऐड करेंगे, नेक पे भी आराम से कवर कर जाता है। तो हम इसे गला देंगे और देखते हैं कितना टाइम लगता है। वैसे ये पंद्रह बीस मिनट में आराम से डिजॉल्व हो जाता है। दूसरा इंग्रेडिएंट्स है ये, इसमें है orange peel powder. मैं इसे खोल के दिखाती हूँ आपको। ये मेरा खुद का घर का बनाया हुआ है। इसकी भी वीडियो मैंने शेयर की है जब मैं इसका पाउडर बना रही थी। मैंने आपको बहुत सारे छिलके दिखाए थे संतरे के। तो ये पाउडर है, इसकी सिर्फ एक चम्मच ही हमें इसमें डालना है। दूसरा इंग्रेडिएंट्स है मेरे पास ये पोमेग्रेनेट पाउडर, इसको भी मैंने आपको दिखाया है। इसको भी हमें सेम क्वांटिटी में लेना है। और हमारा लास्ट जो इंग्रेडिएंट्स है वो है टर्मरिक, जो कि प्योर होनी चाहिए। इसके बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ। आप घर पे लेके आइए, उसे मिक्सी में पीस लीजिए, इस तरह से कर सकते हैं। कोई भी मार्केट का टर्मरिक नहीं चलेगा, बिल्कुल प्योर होनी चाहिए। अब आप लोगों में से पूछेंगे कि टर्मरिक कैसे प्योर होती है, किस तरह से, तो देखिए ये है, इस तरह से आपको मार्केट से ले लेना है और इसे या फिर आप कहीं भी इसे घर पे भी आके आप इसे आराम से मिक्सी में पीस सकते हैं। तो इस तरह की ये बिल्कुल प्योर होती है, इसमें कुछ भी मिलावट नहीं होती है, इसे आप श्योर रहते हैं। कई लोग होते हैं ना कि किसी को टर्मरिक के रिजल्ट नहीं मिलते हैं, वो यही रीज़न होता है कि आप मार्केट की टर्मरिक यूज़ करते हैं जिसमें कोई भी श्योरिटी नहीं है कि वो कितना परसेंट प्योर है। टर्मरिक आपको ज़्यादा ऐड नहीं करना है, जितना मैं आपको दिखा रही हूँ इतना ही आपको ऐड करना है। अभी तो मैंने आपको सिर्फ दिखाने के लिए सारा कुछ एक साथ ऐड कर दिया, लेकिन मैं नॉर्मली क्या करती हूँ, पहले जो मुल्तानी मिट्टी है मैं उसको पहले भिगोने के लिए रख देती हूँ कम से कम पंद्रह बीस मिनट या फिर कभी कभी आधा घंटा। मतलब मुझे आज लगाना है ये मुझे कंफर्म रहता है, मैं उसे भिगो के पहले ही रख देती हूँ। अभी थोड़ा सा मैं बिजी चल रही हूँ क्योंकि अभी थोड़ा इलेक्शन का टाइम चल रहा है, तो इस वजह से तो मैंने अभी आपको बता दिया कि आपको सिर्फ इतना ही ऐड करना है। बहुत ही नॉर्मल से इंग्रेडिएंट्स है, कुछ भी ना कोई ऑयल ऐड करना है ना कुछ, कोई भी पैसे आपको नहीं लगाने हैं।
आराम से घर पे बनाइए, इससे अच्छा कोई भी फेश पैक नहीं है। आपने देखा होगा कि मैं इतने सारे क्रीम के रिव्यू करती हूँ, शैम्पू के रिव्यू करती हूँ, बहुत सारे प्रोडक्ट के रिव्यू करती हूँ, लेकिन आपने एक चीज़ नोटिस की कि मैंने फेश पैक के रिव्यू नहीं किए। लास्ट जो मेरा फेश पैक था वो था बायोटिक का। उसके अलावा मैंने कभी कोई फेश पैक का रिव्यू नहीं किया, क्योंकि जो मेरा घर का फेश पैक है ना वो इतना अच्छा है कि मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि मैं मार्केट के किसी फेश पैक को लगाऊँ। ज़्यादा देर नहीं रखना है, सिर्फ इस आपको पंद्रह बीस मिनट रखना है। उसके बाद आपको सिंपल से पानी से धुल लेना है। लगाने के बाद आपको कोई भी फेस वॉश या फिर कोई भी सोप यूज़ नहीं करनी है, ठीक है। इसके बाद आप कोई भी अपनी जो नाइट क्रीम आप जो लगाते हैं इसके ऊपर से आप नाइट क्रीम लगा सकते हैं सिर्फ पानी से धुलने के बाद। ये मत सोचिएगा कि अगर हमें नाइट क्रीम लगानी है तो हम पहले इसको क्लीन कर लें, फेस वॉश लगा लें या फिर कोई सोप लगा लें, बिल्कुल भी नहीं। सिर्फ सिंपल से पानी से धुलना है, अच्छे से क्लीन कर लेना है। उसके बाद आपको इस आ, कोई भी नाइट क्रीम लगा के आपको सो जाना है। जो भी दो पाउडर मैंने इसमें डाले वो मेरे खुद के घर के बने हुए हैं, और भी बहुत कुछ हैं जिनके अभी मैं कर रही हूँ। आगे जाके मैं बहुत ही अच्छा पाउडर <laughs> बनाने वाली हूँ, थोड़ा कलेक्ट कर रही हूँ।